सभी को मैं PREMJEET SINGH आज जो है मैं लेक्चर लेके आया हूँ, तो इसका नाम है मध्यकालीन भारत, यानी ये हिस्ट्री का लेक्चर है और इसमें बहुत अच्छे लेवल के जो है वो जो एमसीक्यू मैंने इंक्लूड किए हुए हैं, ठीक है। तो अब ये जो एमसीक्यू है यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो हैं, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है और ये सभी परीक्षाओं में आए हुए जो प्रश्न हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं मध्यकालीन इतिहास के। तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर किसी ने जो वीडियोज़ हैं मध्यकालीन भारत के वो भी नहीं देखे हैं और वो केवल इस एमसीक्यू से गो थ्रू होके जाएगा तो भी एग्ज़ाम में हिस्ट्री का, इतिहास का किसी भी एग्ज़ाम में आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूटने वाला। इस तरीके से डिज़ाइन करके इसको तैयार किया गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इतिहास यानी मध्यकालीन भारत के प्रश्नों के साथ, ठीक है। पहला प्रश्न है कि सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम बताइए। सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले, ठीक है, मैं आपको हर एक क्वेश्चन में एटलीस्ट पाँच सेकंड का या दस सेकंड का टाइम दूंगा, आपको उतने देर में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और फिर उसके बाद मैं उस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे टिक करूँगा। इससे क्या होगा कि आपका एक टेस्ट हो जाएगा हिस्ट्री का कि आप कितना बेहतर जानते हैं, ठीक है। तो सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का आपको पता ही होगा कि अरबों ने सबसे पहले जो है आक्रमण किया था भारत पर। तो ध्यान से देखिए, ऑप्शन है हमारे कि अल अजाज, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन कासिम। तो ये दोनों आंसर तो होंगे नहीं भाई, कुतुबुद्दीन ऐबक और अलाउद्दीन खिलजी, तो ये दोनों हमारे आंसर नहीं होंगे। तो पहली बार जो आक्रमण करने वाले जो अरब मुस्लिम थे, ठीक है, अरबों ने सबसे पहले हमारे भारत देश पर आक्रमण किया था, ठीक। तो 712 में, कब? 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही होगा आंसर, मोहम्मद बिन कासिम, ठीक, उसने आक्रमण किया था। और इस समय जो सिंध था, सिंध प्रांत, उसका जो शासक था उसका नाम था दाहिर। तो एक क्वेश्चन के साथ मैं दो तीन फैक्ट्स भी आपको बताते चलूँगा कि जिससे आपका अगर मध्यकालीन भारत का आप मेरा केवल ये वीडियो देखते हैं तो हिस्ट्री का या कोई भी सब्जेक्ट का मैं अगर एमसीक्यू का वीडियो लेके आता हूँ तो आप उसमें मैं बहुत चीज़ें कवर करूँगा। आपने करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है। और इस वीडियो में मैं टारगेट करता हूँ 200 लाइक्स मुझे मिलने चाहिए, फिर नेक्स्ट वीडियो मैं तुरंत लेके आऊँगा, ठीक। तो इस तरीके से 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण किया और इस समय सिंध का शासक कौन था? दाहिर, ठीक। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया।
दूसरा क्वेश्चन है कि तराइन की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? तराइन की दूसरी लड़ाई में किसने पृथ्वीराज को पराजित किया था? महमूद गजनबी, कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी। मैं जान रहा हूँ सब लोग को इसका सही आंसर पता है, ठीक, बट अब ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपको ये जो PDF चाहिए तो आपको करना कुछ नहीं है, जो भी cgpsc peon या CGSI या Hostel_Warden, ठीक है, की जो तैयारी कर रहे हैं, या जो भी और बाकी जो आने वाले एग्ज़ाम्स हैं आरआई, ठीक है, जिसमें इंडिया जीके का पोर्शन है, तो उन लोगों के लिए खास ये बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। सारे के सारे क्वेश्चंस एग्ज़ाम्स में आए हुए हैं और बड़े डिटेल में मैं आपको ये सारी चीज़ें समझाने वाला हूँ। तो बस आपने करना क्या है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और लाइक करना है, ठीक, कि मैं तुरंत इसका दूसरा वीडियो लाने पे मजबूर हो जाऊँ, ठीक है। तो तराइन की दूसरी लड़ाई में, तो तराइन की दूसरी लड़ाई पहले मैं आपको बता दूं कि तराइन की जो दूसरी लड़ाई है, ठीक है, ये लड़ी गई, पहली लड़ाई सबको मालूम है ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरी लड़ाई ग्यारह सौ बयानवे में। इक्यानवे में मोहम्मद गोरी जो है वो पृथ्वीराज के द्वारा पराजित होता है, ठीक है, और उसके बाद दूसरी लड़ाई यानी कि ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में तराइन का जो दूसरा युद्ध होता है उसमें मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान को पराजित करता है, ठीक है। तो मोहम्मद गोरी इस तरीके से छल से इसने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था, लेकिन इतिहास इतिहास है, तो फैक्ट है कि ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में तो ये इस क्वेश्चन का सही आंसर था। चलिए आगे देखते हैं तीसरा प्रश्न, निम्न में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया? ऑप्शंस हैं गुलाम वंश, सैयद वंश, खिलजी वंश या गोरी वंश, ठीक है। तो अब सबको पता होगा अगर आप मध्यकालीन भारत को थोड़ा अच्छे से स्टडी करते हैं कि भाई गुलाम वंश भी रहा है, सैयद वंश भी रहा है और खिलजी वंश भी रहा है, गोरी वंश नहीं, ठीक है। गोरी वंश का आप कहीं नाम नहीं सुनेंगे, ठीक, क्योंकि दिल्ली सल्तनत का जो काल है, ये जो दिल्ली की सल्तनत है ये बारह सौ छः से शुरू होके और पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक जाती है। दिल्ली सल्तनत अगर आप बोला जाए तो बारह सौ छः से लेके पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक, पंद्रह सौ छब्बीस के बाद मुग़ल जो हैं वो आ जाते हैं। तो इस तरीके से दिल्ली सल्तनत कब से कब तक, बारह सौ छः से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक। अब इसमें क्रमशः गुलाम वंश, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, लोदी आखिरी रहेगा, ठीक है, इब्राहिम लोदी, जबकि गोर वंश का संस्थापक मोहम्मद गोरी था और इसकी मृत्यु बारह सौ छः में ही हो गई थी। तो इसलिए कभी भी गोरी वंश जो है वो दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं कर पाया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा। अब अगला है कि कालानुक्रम रखें, तुगलक, लोदी, सैयद, इल्बारी और खिलजी, ठीक है, खिलजी।
इस तरीके से कालानुक्रम रखें, कौन सा क्रम जो है वो सही होगा कि इन जो पांच हैं तो इन पांचों को अरेंज करना है आपको कि सबसे पहले कौन और उसके बाद कौन। ठीक, तो इल्बारी जो है ये इल्बारी तुर्क होता है, ठीक है, इल्बारी तुर्क। और सबसे पहले आते हैं ये, इनका जो टाइमलाइन रहेगा वो 1211 से बारह सौ छाछठ। फिर आता है खिलजी, खिलजी जो है वो आपका आ जाएगा 1290 से लेके 1320। उसके बाद आते हैं तुगलक, और ये बारह सौ से बारह सौ नब्बे तक रहेगा आपका, अ, गुलाम वंश, ठीक है, 1290 तक रहेगा आपका वही गुलाम वंश, उन्हीं को इल्बारी तुर्क वगैरह उनके उसमें से माने जाते हैं। तुगलक जो रहेगा वो रहेगा 1320 से 1412, और जो सैयद रहेगा, सैयद वंश, वो रहेगा चौदह से चौदह से चौदह सौ इक्यावन, और लोदी जो रहेगा यहाँ चौदह सौ इक्यावन से लेके 1526, और 1526 में दिल्ली सल्तनत इब्राहिम लोदी की मृत्यु के साथ खत्म हो जाएगी, वहाँ से फिर मुग़ल सल्तनत चालू हो जाएगी। तो इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा हमारा? चार, उसके बाद पाँच, उसके बाद तीन, सॉरी एक, और उसके बाद तीन, और उसके बाद दो, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये आप याद रखेंगे इस क्रम को, इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो बेहतर तरीके से आपका तैयार हो जाएगा। इतिहास का बहुत बेहतरीन कलेक्शन लेके आया हूँ मैं क्वेश्चंस का। ठीक, किस शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया था? तो देखिए कुतुब मीनार जो है, ठीक है, उसको बनाने का जो कालानुक्रम है वो तेरहवीं शताब्दी माना जाता है, तेरहवीं शताब्दी। प्रारंभ इसको बनाना कुतुब मीनार यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक करेगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। और इल्तुतमिश जो है इसको पूरा करेगा, इल्तुतमिश जो है इसको पूरा करेगा। कौन पूरा करेगा? इल्तुतमिश, जो कब से कब तक रहा है भाई? बारह सौ दस ग्यारह से लेके बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक, ठीक है, दिल्ली सल्तनत पे इल्तुतमिश रहा है। तो इल्तुतमिश इसके कार्य को पूरा करेगा, ठीक। और ये किसके नाम पे है? तो जो सूफी ख्वाजा कुतुबुद्दीन, ये कुतुब मीनार जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पे, ठीक है, नहीं है। ये किसके नाम पे है? प्रसिद्ध सूफी ख्वाजा कुतुबुद्दीन, जानिए इसको, कुतुब मीनार किसके नाम पे है? कुतुबुद्दीन बख्तियार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। ठीक है, नोट्स में भी आपको ये सर ने पढ़ाया होगा, ठीक, यहाँ भी आपका रिवीजन हो जा रहा है। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे इसका नाम जो है कुतुब मीनार रखा गया। तो तेरहवीं शताब्दी में बनाया गया। और <clears throat> इसके बाद चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, चंगेज खान। कौन? चंगेज। यहाँ ज का हर जगह ल का जो है ज हो गया है, ठीक है। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासन काल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? बहुत बार पूछा है, भारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में? कुतुबुद्दीन ऐबक था, इल्तुतमिश था, बलबन था या नसरुद्दीन खुसरो था? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई इस क्वेश्चन का सही आंसर है इल्तुतमिश। ठीक है, मंगोल आक्रमणकारी जो चंगेज खान है तो वो क्या करता है कि जो ख्वारिज शाह का पुत्र बेटा रहता है जलालुद्दीन, उसका पीछा करते हुए इल्तुतमिश के शासनकाल में 1220 से 21 ईस्वी के आसपास सिंध पर आक्रमण करता है। ठीक, और लेकिन इल्तुतमिश जो है वो ये जो जलालुद्दीन मंगबर्नी है इसकी कोई सहायता नहीं करता है और वापस लौटा देता है चंगेज खान को, क्योंकि वो चंगेज खान से युद्ध नहीं करना चाहता है। तो इस कारण जो है सहायता नहीं करने की वजह से जो ये युद्ध है चंगेज खान से इल्तुतमिश के बीच का, ये टल जाता है। क्लियर? तो ये इल्तुतमिश ने ऐसा किया था। अब अगला क्वेश्चन है, हौज ई सुल्तानी क्या है? हौज ई सुल्तानी क्या है? अब देखिए ये जो PDF Notes है क्वेश्चन का और पूरे एक्सप्लेनेशन का, तो ये आपको जो हमारा ऐप है, ठीक है, Jeet Foundation Classes का, वहाँ पे ये अपलोड कर दिया जाएगा। और जिन्होंने भी Batch लिया है, भाई प्यून का Batch सबको पता है कि PDF टेस्ट series मिला के कितने का है, 249 का। तो जो लोग भी ये Batch वीडियो देख रहे होंगे, ठीक है, और CGSI का जो कंप्लीट Batch है प्रीलिम्स के लिए वो ट्रिपल नाइन का है, ठीक। तो आप जाएंगे वहाँ पे आपको ये सारे जो, अ, Notes है, वीडियो है, लेक्चर्स है, सब कुछ आपको PDF वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। क्लियर? चलिए, तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा आप लोग बता दीजिए। हौज ई सुल्तानी क्या है? भाई हौज ई सुल्तानी क्या है? ठीक, कि भाई ये एक मीनार है, ये एक बड़ा जलाशय है, या महल है, या मस्जिद है। तो हौज ई सुल्तानी जो है वो एक बड़ा जलाशय है और जिसका निर्माण जो है इल्तुतमिश के द्वारा कराया गया था। ठीक है, क्या रहेगा ये? बड़ा जलाशय, और इसका निर्माण कौन करवाएगा? इल्तुतमिश। ठीक है, इसका निर्माण कौन करवाएगा? इल्तुतमिश करवाएगा। ठीक, चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एट, प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोज, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोज का प्रवर्तन किसने किया? ऑप्शंस हैं अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, फिरोज तुगलक या बलबन। इन चारों में से किसने नौरोज जो है उसको, उसका परिवर्तन किया? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है कि प्रसिद्ध फारसी त्यौहार जो है नौरोजी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। ठीक है, cgvyapam, C G P S C या कोई भी आप एग्जाम देखेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट किया है। तो इसका परिवर्तन जो है ना बलबन ने किया था। ठीक है, बलबन ने जो अपना जो दरबारी जो शिष्टाचार है उसके बढ़ाने के लिए जो फ्रांसीसी सॉरी फारसी परंपरा जो है उन लोग उनको अपनाया। एक्चुअल में इसके खुद के वजूद की लड़ाई उस चीज़ से शामिल हो गई थी। तो उस शिष्टाचार को, उन चीज़ों को ये करने के लिए इसने जो फारसी परंपराएं हैं उसको अपनाया। उसके बावजूद भी लोग इसको पूरी तरीके से मानते नहीं थे। ठीक, और इसने दरबार में सिजदा, पायबोस की भी परंपरा चालू की। किसकी परंपरा? सिजदा, याद रखेंगे किसने? बलबन ने। और किसकी? पायबोस। ठीक है, ये फारसी परंपराएं हैं। ठीक, तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। स्वयं को दूसरा सिकंदर सानी कहने वाला सुल्तान था। किसने स्वयं को दूसरा सिकंदर ए सानी कहा था? बलबन ने, बी ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी ने, सी ऑप्शन है मोहम्मद बिन तुगलक ने, और चौथा है सिकंदर लोदी ने। ठीक है, तो सिकंदर ए सानी जो है वो अलाउद्दीन खुद को कहता था। ठीक है, सिकंदर ए सानी अलाउद्दीन खुद खुद को कहता था, अलाउद्दीन खिलजी, और ये खिलजी वंश का सबसे योग्य शासक था। और वो रानी पद्मावती वाला जो वो है पूरी कहानी है उसी से रिलेटेड है। ठीक, और इसने एक उपाधि धारण की थी, वो भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, यामीन उल खिलाफत नासिरी उल मोमिनीन। ठीक है, ये इसने इसकी उपाधि धारण की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा? कि जाओ भाई मेरे लिए दक्षिण विजय करके आओ। तो अगर आपने मूवी देखी होगी तो आपको इस इंसान का नाम मालूम होगा, क्योंकि इसने बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंडीशन में लाके जो खिलजी वंश है उसको छोड़ा और अलाउद्दीन खिलजी का भी नाम अच्छा खासा रोशन किया, बड़ा ही। तो ये जो था, ये यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास शाही मलिक, खिजर खान, मलिक काफूर और उलूग खान। तो इसका आंसर सही आंसर होगा, सब लोग ने सही आंसर दिया होगा, मलिक काफूर। ठीक है, मदुरई, पांड्य राज्य, जो है उसकी राजधानी हुआ करती थी और 1311 में दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति के रूप में मलिक काफूर क्या होता है, यहाँ आक्रमण करता है और वीर पांड्य जो है वो राजधानी छोड़ के भाग जाता है। तो मदुरई तक पहुँचने वाला मलिक काफूर दिल्ली का प्रथम सेनापति भी बना। ठीक है, मदुरई तक पहुँचने वाला ये प्रथम सेनापति बना। देवगिरी, वारंगल और साथ ही साथ काकतीय और मदुरई आदि राज्यों को इसने विजित किया। ठीक है, सेनापति बन के अलाउद्दीन खिलजी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, जलालुद्दीन खिलजी या फिरोज शाह तुगलक? किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? तो जो सती प्रथा है उसको रोकने का प्रयास करता है हमारा मोहम्मद बिन तुगलक। कौन करता है? मोहम्मद बिन तुगलक। ये इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक, और इसके बारे में कहा जाता है कि ये उतना कट्टरपंथी नहीं था। ठीक है, और अच्छे अच्छे काम करने की इसने बहुत कोशिश की। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? मोरक्को, फारस, तुर्की और मध्य एशिया। ठीक, इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा जी? इब्न बतूता जो था, ठीक है, वो कहाँ का निवासी था? मोरक्को का। कहाँ का निवासी था? मोरक्को का। इब्न बतूता पहन के जूता निकल पड़े मैदान में, ये वाली जो पोएम आपने सुनी होगी, है ना, पोएम वगैरह पढ़ने का शौकीन है तो अब आगे से मैं कोई भी जो टॉपिक है ना उसको ना हिंदी के पोएम, हिंदी भी मैं जो लेक्चर चलाऊंगा तो पोएम में इंक्लूड करूंगा कि जिससे ना आपको चीज़ें ना याद रहें। ठीक, तो ये फ़िलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हम देखते हैं कि यात्री जो है इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो मोरक्को से आया था। ठीक, और ये कब आया था? तो 1333 में, ध्यान रखना ना भाई, इब्न बतूता 1333 में मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में क्या हुआ, भारत आया और इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया। ठीक है, और इसे राजदूत बना के, राजदूत बना के मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो 1342 में चीन भेजेगा, अपना राजदूत बना के चीन भेज देगा। और उसके बाद जब ये आएगा तो रेहला नामक पुस्तक लिखेगा और उसमें अपने पूरी यात्रा का विस्तार से संस्मरण का संकलन करेगा। ठीक है, तो पुस्तक जो इब्न बतूता जो लिखेगा वो कौन सी रहेगी? रेहला।
ठीक है, राजदूत कौन बना के भेजेगा इसको? मोहम्मद बिन तुगलक। कहाँ भेजेगा? चीन। और ये कब आया था? तो 1333 में। कहाँ का निवासी था? तो मोरक्को का। तो इब्न बतूता के बारे में मैंने यहाँ आपको डिटेल से बता भी दिया। चलते हैं अब हमारे अगले प्रश्न यानी तेरहवें प्रश्न की ओर। ठीक है, सल्तनत काल में निम्न में से किस कला की उन्नति सर्वाधिक हुई? ठीक है, सल्तनत काल में निम्न में से किस कला की उन्नति सर्वाधिक हुई? ठीक, तो भाई सल्तनत काल में सबसे ज़्यादा जो उन्नति हुई वो स्थापत्य कला की हुई। स्थापत्य कला की उन्नति सबसे ज़्यादा हुई। ठीक है, इस्लामी शैलियों का मिश्रण था। ठीक, और इंडो इस्लामी शैली भी इसको नाम दिया गया। और इसमें क्या क्या बना? तो देखो ढाई दिन का झोपड़ा, क्योंकि हम सल्तनत का बात कर रहे हैं ना, मुगल काल नहीं, अढ़ाई दिन का। और क्या बना? कुतुब मीनार और सुल्तानगढ़ी, बलबन का मकबरा, अलाई दरवाज़ा। तो ये सब उस समय दिल्ली सल्तनत में बनाए गए थे। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, तो ये सभी जो हैं स्थापत्य कला के अच्छी खासी मिसाल है। और जो सल्तनत काल था तो उसमें सबसे ज़्यादा उन्नति अगर किसी की हुई तो स्थापत्य कला की हुई। ठीक है, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? ठीक है, पीर किसको कहते हैं, क्या अर्थ होगा पीर का? आप लोग कमेंट कर दिया कीजिए भाई, क्वेश्चन का आपका टेस्ट होगा ना, पता चलेगा ना कि कितने लोग इंटरेस्टिंगली, एक बहुत मैंने देखा है, देखिए आप अगर बुरा ना माने और मुझे आज़ादी हो एक शिक्षक के रूप में बोलने की, कि ना बहुत जो है ना शर्म करते हैं। मैंने देखा है, अगर आप लोग एक होता है ना कि चीज़ों को लेके, तो मैंने बिहार के बच्चों को देखा है जीके को लेके, मतलब एक अलग तरीके का ना, मतलब क्यों आईएएस और आईपीएस बनते हैं, मैं आपको एक छोटा सा एक, एक मिनट लगेगा, सुन लीजिए कि उन लोग में ना बचपन से ना झिझक या शर्म नहीं होती है। जैसे मैं यहाँ कहता हूँ, एक teacher आपको कहता है कि भाई आप कमेंट कीजिए, इस क्वेश्चन को देखिए तुरंत कमेंट कीजिए, तो आप में से ना हज़ार लोग भी देखेंगे लेकिन पाँच लोग भी कमेंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हो सकता है वो गलत हो। ठीक है, आप थोड़ा देर बाद ही सही वाला कमेंट कर दीजिए, लेकिन आप पहले कमेंट करने का एक जो हेजिटेशन है ना उससे बाहर निकल के आइए, क्योंकि जब तक आप गलत नहीं करेंगे ना आपको सही होने का ना मन नहीं करेगा। आप इस चीज़ से बचते रहेंगे कि हाँ मैं केवल सही हूँ तभी आंसर करूँ या आगे आऊँ। तो सीखने में ना जो दिमाग है ना वो जो आपको जो magic trick magic trick magic method बता रहे हैं ना, वो बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये तरीका होता है दिमाग के सीखने का और ग्रास्प करने का और लंबे समय तक ग्रास्प करने का कि आप पहले तो सब्जेक्ट को लेके बेशरम बनो, ठीक है, झिझक जो है अपने अंदर का मिटाओ, तो आपका दिमाग ना सीखने के लिए इतना उत्सुक हो जाएगा ना कि हर जगह जहाँ भी मिलेगा ना फट से आएगा, चाहे गलत चाहे सही, हाँ मुझे सीखना है, मैं सामने हूँ सबसे खड़ा सीखने के लिए। आपको ये लगता है कि हम चुप रह के सीख लेंगे, अच्छी बात है, बट अगर बहुत समय लंबे समय तक सीखना है तो गलती करके सीखो, ठीक है, क्योंकि किसी को सब कुछ नहीं आता है, सबको हर एक समय में सीखना पड़ता है और सीखते रहना का ही जो एक ललक रहती है लोगों में, उसको बहुत ऊपर ले जाती है। तो जब भी मैं बोलूँ कि कमेंट कीजिए तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक, कि आपका इंटरेक्शन साफ झलकेगा और उसका सीधा असर होगा मेरे अगले वीडियो पे कि भाई कितने लोगों ने इंटरेक्ट किया है, कितने लोग इंटरेस्टेड हैं जानने में, देखने में। तो दिखता है व्यूज़ आ गया डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, और जो कमेंट्स हैं वो दस पंद्रह हैं, लाइक्स हैं वो पच्चीस तीस हैं। तो उससे साफ पता चलता है कि इंटरेक्शन कहीं ना कहीं बहुत कम है, लोगों ने यूँ ही वीडियो खोल लिया है और यूट्यूब ने उसको व्यू में काउंट, काउंट कर लिया है। तो वो एक इंटरेक्शन साफ झलकना चाहिए, फिर वो आपको मेरे अगले वीडियो में वो एनर्जी दिख जाएगी। सूफी परंपरा में पीर से क्या आशा है? भाई पीर जो होता है वो अपने गुरु को कहते हैं, सूफी जो लोग होते हैं उनके गुरु जो होते हैं उनको कहते हैं, ठीक है। यहाँ गुरु की बात थी तो मैंने बता दिया कि एक गुरु और शिष्य के बीच में क्या ही संबंध होना चाहिए। खैर वो संबंध तो आजकल संभव नहीं है विद्यार्थियों से, वो <coughs> अलग ही तरीके का है। खैर इसके लिए मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा। तो पीर का आशय होता है गुरु, और मुरीद बोलते हैं, अगर मान लीजिए कभी आ गया तो मुरीद यानी कि आप इंग्लिश में इसको फ़ैन कह सकते हैं और हिंदी में आप कह सकते हैं शिष्य। तो पीर होता है गुरु और मुरीद होता है उसका शिष्य, ठीक है। तो मेरे मुरीदों, कृपया करके वीडियो में कमेंट और वीडियो पे लाइक और वीडियो को शेयर किया करो, ठीक है। मुरीद हो इतना तो तुम लोग को <laughs> करना चाहिए। चलो क्या ही टॉपिक निकल के आ गया। अमीर खुसरो एक संगीतज्ञ था और इसके अतिरिक्त वो और क्या थे? सूफी संत, फारसी तथा हिंदी का लेखक, विद्वान, इतिहासकार या उपयुक्त सभी। तो भाई अमीर खुसरो जो थे ना, ठीक है, दिल सूफी संत भी थे, फारसी तथा हिंदी के लेखक और विद्वान भी थे और इतिहासकार भी थे। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हुआ? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वो सभी थे, सूफी संत भी थे, ठीक है, फारसी और हिंदी के लेखक भी थे, इतिहासकार भी थे, ठीक। तो इस तरीके से अमीर खुसरो के बारे में अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आ गया कि संस्थापक का भक्ति संप्रदाय के साथ मिलान कीजिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट। इसमें से ये क्वेश्चन अगर हम डील करते हैं, ठीक है, ये आपको ऑप्शंस में दिया हुआ है कि कौन, कौन सा आंसर सही होगा, ए बी सी और डी। इसमें से अलग से तोड़ के भी अलग से पूछ सकता है, ठीक है। शंकर देव, जगजीवन, लालगिन या लालबेन या गोविंद प्रभु, महानुभाव पंथ, अलखनामी, सतनामी, एक शरण धर्म। तो ये चार है हमारे पास और इसका मिलान करना है। तो शंकर देव जो है, स से शंकर देव और स से शरण धर्म, ठीक है। जगजीवन जी जो है वो सतनामी से, ठीक है, सतनाम जीवन ऐसे जोड़ते हुए। उसके बाद लालगिन या लालबेन जो है, तो ये ल है लखनामी और लालगिन, तो इस तरीके से आप याद रखेंगे इसको। और गोविंद प्रभु, तो महाप्रभु या गोविंद प्रभु, तो इस तरीके से इनको याद रखेंगे। तो इस तरीके से जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है इस क्वेश्चन के लिए सही है। शंकर देव एक शरण धर्म, बाकी जगजीवन जिसनामी, और इस तरीके से ये इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। चलिए देखते हैं, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की थी? भाई विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का आंसर सबको मालूम होगा। क्यों? क्योंकि संगम वंशीय शासक थे, ठीक है, और उनका नाम था हरिहर एवं बुक्का। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये भयंकर बार पूछा है। और जो वंश था वो था संगम वंश, ठीक है। तो विजयनगर राज्य की स्थापना संगम वंश, ठीक है, हरिहर और बुक्का ने की थी, ठीक। हरिहर और बुक्का ने 1336 ईस्वी में, कब? 1336 ईस्वी में। तो इसमें चार चीज़ें आपके इस क्वेश्चन में इंक्लूड कर दी है मैंने। बस आपको करना क्या है कि वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करना है क्वेश्चंस के आंसर। और मैं बहुत जल्द कोशिश में हूँ कि मैं जो वीडियो है वो लाइव लेके आऊँ, ये जो सीरीज़ है, ये जो क्वेश्चन सीरीज़ है, ये मैं लाइव लेके आ पाऊँ। तो जैसे ही संभावनाएं बनती हैं और कुछ सेटअप हम लोग तैयार कर रहे हैं, आप लोग का आशीर्वाद और सहयोग चाहिए, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। कि भाई कृष्णदेव राय किस राजवंश के शासक थे? कृष्णदेव राय किस राजवंश के शासक थे? ठीक, चोल, बहमनी, पल्लव और विजयनगर। तो भाई कृष्णदेव राय सबने पढ़ा होगा कि किसके हैं, विजयनगर के, ठीक है। इनका जो राज्याभिषेक होता है 1509 ईस्वी में, कब? 1509 ईस्वी में। और इन्होंने टोटल 20 साल शासन किया और कब तक किया? पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, ठीक। और इनको भारत के एक महानतम राजा के रूप में देखा जाता है कृष्णदेव राय को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? ठीक, तो एक बात जान लीजिए कि तेलुगु साहित्य का तेलुगु साहित्य का क्लासिकल एरा, यानी कि क्लासिकल युग या एरा आप इसको कह सकते हैं, कृष्णदेव राय के शासनकाल को, ठीक है, साहित्य का, ठीक है, तेलुगु साहित्य का। और अष्टदिग्गज जो होते हैं इनके राज्य में पाए, मतलब इनके राज्य में रहते थे। तो इन्होंने जो है अमुक्त माल्यद, ठीक है, अमुक्त माल्यद की रचना की, ठीक है, तेलुगु में अमुक्त माल्यद की रचना की। और ये जो है कृष्णदेव राय, आप अगर शासनकाल देखेंगे तो बारह सौ उनतीस तक इनका शासनकाल जो रहा है, 1509 से पंद्रह सौ उनतीस तक, 1509 से पंद्रह सौ उनतीस तक। तो ये बाबर के समकालीन हुए। कैसे भाई बाबर के समकालीन हुए? क्योंकि 1526 में बाबर इंडिया पे आक्रमण करके आ गया था और ये पंद्रह सौ उनतीस तक रहे थे। तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा है कि कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे, ठीक है, तो बाबर के। किसके? बाबर के। आप याद रखेंगे कि सर ने ऐसा बताया था, ठीक। चलिए आगे देखते हैं एक और क्वेश्चन कि विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? विजयनगर के मध्यकालीन नगर को चंद्रगिरी, हलेबिद्दू, हम्पी या फिर कोंडाविद्दू, ठीक है। तो विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल हम लोग कहते हैं हम्पी, ठीक है, हम्पी के नाम से जाना जाता है। और ये कर्नाटका में है। कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, ठीक। यहीं पे विजयनगर राज्य की राजधानी थी। और ये जो है यूनेस्को के, यूनेस्को के जो विश्व विरासत होती है ना, उसकी सूची में भी शामिल है, ठीक है। हम्पी जो है यूनेस्को के विश्व विरासत की सूची में भी शामिल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि मरमर विधि से गोल गुंबज का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? गोल गुंबज का निर्माण, ठीक है, किस शासक द्वारा किया गया था? तो भाई जो ये जो गोल गुंबज है, मैं पहले आपको बता दूं, ये कहाँ स्थित है? बीजापुर, ठीक है। और ये बीजापुर कहाँ है? तो ये है कर्नाटका में, ठीक। बीजापुर कहाँ है? कर्नाटक में। तो इसका निर्माण जो है बहमन शासक मोहम्मद आसिल आदिल शाह जो द्वितीय है, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक, के शासनकाल में प्रारंभ किया गया, लेकिन आदिल शाह द्वितीय के शासनकाल में पूर्ण नहीं हुआ। कुतुब मीनार के जैसे इसकी स्टोरी है, तो उसकी मृत्यु के बाद उसको यही दफनाया गया और इसीलिए इसको मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप बी ले सकते हैं कि किसने शुरू किया इसके अकॉर्डिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 22। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया? उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया? राणा कुंभा, राणा सांगा, राणा रतन सिंह, राणा हमीर। तो भाई विजय स्तंभ, ठीक है, इसका जो निर्माण है वो राणा कुंभा के द्वारा करवाया जाएगा। ठीक, गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? हरिहर द्वितीय, बुक्का प्रथम, हरिहर प्रथम या देवराव द्वितीय? तो इसका आंसर हो जाएगा हरिहर द्वितीय। ठीक है, किले को बहमनियों से, गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से किसने छीना? हरिहर द्वितीय ने। याद रखेंगे किसने? हरिहर द्वितीय ने। ठीक है, तो छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? हरिहर द्वितीय। ठीक, और इसने ये कांड कब किया? तो 1377 ईस्वी, मतलब ये जो घटना घटित हुई, कांड नहीं सॉरी, तो इसका जो बहमनी सुल्तान जो था उसकी जो मृत्यु हो गई, मुजाहिद नाम था उसका, जो बहमनी शासक था, तो उसकी जो अव्यवस्था था उसका लाभ उठाकर हरिहर द्वितीय ने उसके जो किला है उसको छीना उससे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा जो है, ठीक, तो ये किसने बनवाया था? अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या ऑप्शन नंबर डी है हमारा मोहम्मद बिन तुगलक। चारों में से क्या आंसर होगा कमेंट करके बताइए। भाई अजमेर जो है, ठीक है, तो उसमें ढाई दिन का झोपड़ा जो है वो कौन बनवाएगा? तो ये दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के समय की स्थापत्य कला है अजमेर के अढ़ाई दिन का झोपड़ा या ढाई दिन का झोपड़ा, और ये बनवाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन बनवाएगा? कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक, इसके बाद क्वेश्चन है कि भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? और सबको पता है कि मध्यकालीन भारत की जो प्रथम महिला शासिका है, ठीक है, वो है रजिया सुल्तान, जो कि 1236 में गद्दी पे बैठती है और 1240 में इसे मार दिया जाता है। ठीक है, तो पहली बार कोई महिला शासक बैठी थी। ठीक, तो बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक रजिया सुल्तान का शासनकाल था। आगे चलते हैं, आगे अब क्वेश्चन नहीं है, तो ये 25 क्वेश्चन थे मध्यकालीन भारत से रिलेटेड। अभी और भी क्वेश्चंस आएंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपको करना है वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर, ठीक है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।